आश्लाम अलेकम जी आज मैं बनाने लगी हूँ फैता राइस और यह मैंने लैफन और अधर दोनों जो है ना इनको छॉप कर लिया और इसको मैंने थोड़ा सा फ्राई करना ब्रॉण नहीं करना और साथ ही मैंने चिकन शामल कर दे ना जी तो मैंने चिकन जो है ना शामल कर लिए और साथ ही मैं यह है नमक नमक मैंने पूरा नहीं डाला जितना डालना चाहिए क्योंके मैं जब राइस बॉइल करूंगी तो उनके अंदर भी मैंने डालना है और यह है काली मिच, चिली फ्लेक्स, धनिया पॉर्डर और सुर्ख मिर्च यह जी मैंने इसको अच्छे तरीके से फ्राई कर लिए और इसके थोड़ा सा पानी शामल कर देंगी और फिर इनको धाप दूँगी ताके गल जाए चिकन जो है ना चिकन जो है ना इसको 10 सिर्ट होगे और यह तीन तरह की मेरे पास यालो और इंज और गरी जो है ना बेल पेपर है ये मैं शामल कर दूँगी इसी पानी में जो है ना जो पानी बाकी है इसके अंदर ही यह गंज है और इसको फुल नहीं गलाना इसको क्रणची रखना और प्याज जो है वो मैं थोड़ा खेहर के इसके अंदर शामल करूँगी अभी नहीं शामल करूँगी बरतनों को क्या हो गया कि तरह और आ रहे हैं और इसके अंदर में साथ ही जो है ना वह सोय सास स्वाइब कर दूँगी टीज़िश्पून के हिसाब से और कैचप और चिली गार्लिक सॉस इनको अच्छे तरीके से मिक्स कर देना और इसी के अंदर इनको जो है ना टोटल पांच मिनट आपने पकाना है और यह बार्बीक्यू सॉस इससे बड़ा ही अच्छा टेस्ट आता है अब मैं इसके अंदर जो है ना अनियन शामल करूंगी और इसको भी ज्यादा देर नहीं पकाना है आपने सिर्फ ना पांच मिनटी पकाना है अब में पांच में अब प्रिश निकाल ली आए यह चिकन और वेजी ने बॉइल राइस आपको आपको यह ना पांच मिनटी जो हैं ना वह नहीं आप नहीं डाला था क्योंके टमाटर गल जाता आप इस तरह से भी मिक्स कर सकते हैं लेकिन यह दो तया लगी होगी ना तो जरा सानी से मिक्स हो जाएंगे और यह वाली जो ले रहना इसके अंदर टमाटर में डाल दूंगे ताके गले ना अब मैं इनको मिक्स कर लूँगी आप मिक्स कर लें या ऐसे ही जो है ना सिर्फ फांच मिनट का दम देना मिक्स करके इनको दम दे दे यह लें जी राइस हो गया डन और बहुत ही अच्छी और इसी तरीके से बना के आप भी इन्जुए करें और इसी के साथ अजाज़त असलाम लेकुम